सो dream11 kaise khele और यहाँ पे पैसे कैसे कमाएं। देखो कल हमने भी इस एक मैच में इन्वेस्ट किया था जहाँ पे हमने dream11 se paise kamaye हुए हैं, आप यहाँ पे देख सकते हैं। एंड डेली यहाँ पे आप देखो आईपीएल जब से स्टार्ट हुआ है तो यहाँ पे देखो डेली यहाँ पे 2 करोड़ 81 लाख, यहाँ पे देखो 81 लाख, काफ़ी अच्छी विनिंग्स यहाँ पे काफ़ी लोग कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए इन भाई साहब ने भी यहाँ पे 81 लाख रुपीस विन किए। एंड यहाँ पे जो हम भी यहाँ पे अपनी टीम देते हैं, एक हमारी टीम से भी हमारे एक विनर आए हैं जिन्होंने काफ़ी अच्छा विन किया है। अगर आप भी हमारे टेलीग्राम चैनल पे नहीं जुड़े हो तो हमने आप सभी के लिए फ्री टेलीग्राम चैनल बना के रखा हुआ है जहाँ पे कोई पेड सर्विसेज नहीं है, बिल्कुल फ्री में आपको फैंटेसी की टिप्स एंड वहाँ पे आपको टीम्स भी प्रोवाइड की जाती हैं। एंड यहाँ पे देखो लास्ट मैच में लगभग हमने भी यहाँ पे प्रॉफिट अर्न किया, किया हुआ है यहाँ पे देखो dream11 में। और आप अगर पैसा कमाना चाहते हैं dream11 पे तो कैसे dream11 खेली जाती है, टीम कैसे बनाई जाती है और पूरा प्रोसेस, यानी टीम बनाने के लिए भी कुछ टेक्निक्स एंड कुछ सीक्रेट्स होते हैं जो हम यूज़ करते हैं एंड फॉलोअप करते हैं, आप भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे dream11 पे आए हो, सबसे पहले आपको एक चीज़ रियलिटी में देखना होगा कि भाई रियल में यहाँ पे कैसे गेम चलती है। और यहाँ पे देखो अभी के लिए तो भाई डिस्काउंट ऑफर चला हुआ जिसमें 5 बंदे यहाँ पे करोड़पति बनने वाले हैं, ठीक है, 5 बंदे यहाँ पे करोड़पति बनने वाले हैं। उसके बाद देखो यहाँ पे जैसे हम जाते हैं इस कॉन्टेस्ट के अंदर, फर्स्ट वाले को 2 करोड़, दूसरे वाले को 1-1 करोड़, फिर 1-1 करोड़, 1-1 करोड़। जो फर्स्ट रैंक पे आएगा उसको यहाँ पे 2 करोड़ मिलने वाला है भाई, 2 करोड़, राइट। तो dream11 में आपको एक काफ़ी अच्छा एक बेनिफिट मिलता है कि हमें एंट्री लेनी है। सिर्फ मेरे पास तो भी यहाँ पे डिस्काउंट चले 14 रुपये में, सिर्फ यहाँ पे मैं जैसे 14 रुपये में एंट्री करता हूँ, 14 रुपये में मैं अपनी एक टीम बना सकता हूँ। अब लास्ट मैच में जैसे कि हमने टेलीग्राम पे पोस्ट किया था तो मैक्सिमम लोग आज के लिए बोल रहे हैं कि भाई चेन्नई विन करने वाली है, राइट। तो देखते हैं क्या होगा। अगर आप भी बताना चाहते हैं कि कौन विन करेगा ये मैच तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। यानी आज का मैच जब आप वीडियो देख रहे हो तो आज का मैच कौन जीतेगा आप भी कमेंट बॉक्स में कमेंट करना। आप देखो दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको बताना चाहता हूँ, ये देखो यहाँ पे जो हमारी विनिंग अमाउंट है ऊपर यहाँ पे देखो लगभग यहाँ पे आपको सब कुछ देखने को मिल रहा है। अब फॉर एग्जाम्पल भाई आपको dream11 team बनानी है तो कैसे बनाओगे। अब यहाँ पे अगर अकाउंट नहीं आपने बनाया, सबसे पहले भाई डिस्क्रिप्शन बॉक्स में dream11 का लिंक मिलेगा, आपको अकाउंट बना लेना है। अकाउंट सिंपल बन जाएगा, मोबाइल नंबर डालना, अकाउंट बन जाएगा आपका। अब उसके बाद देखो अभी ये मैच है कुछ देर के बाद, तो यहाँ पे देखो मुझे एंट्री मिल रही है सिर्फ और सिर्फ 14 रुपए में, यानी 2 करोड़ वाली लीग में जिसमें फर्स्ट प्राइस 2 करोड़, सिर्फ 14 रुपए लगा करके मैं यहाँ पे अपनी टीम बना सकता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे एंटर करता हूँ, अब यहाँ पे देखो सबसे पहला होता है दोस्तों विकेट कीपर सेक्शन, फिर होता है बैटिंग सेक्शन, फिर होता है ऑलराउंडर और फिर होता है बॉलिंग सेक्शन। अब आप सभी को पता होता है एक विकेट कीपर होगा एंड उसके बाद एक बैट्समैन होंगे, फिर ऑलराउंडर सेक्शन में होंगे और फिर बॉलर्स होंगे। तो क्रिकेट के अंदर मेनली जो इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं वो एक आपको 11 प्लेयर्स जो चूज करने हैं आपको, ठीक है, वो 11 प्लेयर्स जो आप चूज करेंगे तो सबसे ज़्यादा पॉइंट्स उन प्लेयर्स के होने चाहिए। अब समझना ये पॉइंट वाला सिस्टम क्या है, जैसे हम यहाँ पे क्लिक करते हैं जैसे मैंने यहाँ पे क्लिक किया, अगर आप, आपको देखना है कि भाई ये पॉइंट किसके कितने पॉइंट मिलते हैं, तो यहाँ पे क्वेश्चन मार्क पे क्लिक करना आपको। और यहाँ पे जैसे आप जाते हो भाई विकेट के कितने पॉइंट, बैटिंग के, बॉलिंग के, तो हर चीज़ यहाँ पे भाई आप देख पाओगे। और फील्डिंग के कितने पॉइंट मिलते हैं और एडिशनल कितने पॉइंट मिलते हैं, वो सब चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हो अगर आपको पूरा डिटेल में जानना है, राइट। यहाँ पे आप आ जाना। अब उसके बाद देखो जैसे कि भाई मुझे विकेट कीपर सेक्शन से चूज़ करना है, तो राइट यहाँ पे देखो दो टीम है। सबसे फर्स्ट टीम है यहाँ पे गुजरात और दूसरी टीम है चेन्नई। दोनों टीमों के मिला के लगभग बाईस, बाईस खिलाड़ी खेलते हैं। तो 22 में से हमें 11 अपनी टीम में बनाने हैं, मतलब हमें अपनी टीम में बनाने हैं। हमें ये नहीं होगा कि भाई हमें चेन्नई विन करी तो मुझे सारे चेन्नई के लेने हैं, नहीं, ऐसा नहीं है। मतलब मुझे ऐसे प्लेयर लेने हैं जो अच्छा परफॉर्म करेंगे, यानी जो बैटिंग में अच्छे रन मारेंगे और जो वो बॉलिंग में अच्छी विकेट्स वहाँ पे निकालेंगे। हमें ऐसा नहीं है कि जो कोई अच्छी बॉलिंग कर रहा है और वो वहाँ पे विकेट नहीं ले पा रहा है, मान के चलो अच्छी बॉलिंग कर रहा है बट विकेट नहीं ले रहा है, तो हमें उसका कोई फायदा नहीं होगा, समझना पॉइंट। और जो अच्छी बैटिंग कर रहा है बट वहां पे सिक्स नहीं लग रहा है, फोर नहीं लग रहा, रन बनने चाहिए, रन बनेंगे तो आपके पॉइंट बनेंगे, ये पॉइंट समझना है। अब देखो विकेट कीपिंग सेक्शन, जैसे मैंने यहाँ पे वृद्धिमान साहा को यहाँ पे पिक कर लिया, आप यहाँ से भी पिक कर सकते हैं वृद्धिमान साहा। यहाँ से आपको समझ आ जाएगा कि भाई ये पहले खेलने आएंगे, जैसे ये पहले खेलने आएंगे, राइट, यहाँ पे आपको समझ आ जाएगा, और ये उसके बाद खेलने आएंगे। बाकी टॉस के ऊपर डिपेंड करता है कि भाई टॉस कौन विन करेगा, तो राइट बैटिंग ऑर्डर वाइज भी आपको समझ आ जाएगा। फिर उसके नीचे जाओगे दोस्तों, यहाँ पे बॉलिंग समझ आ जाएगी कि भाई ये जो मेन बॉलर हैं हमारे, ये मेन बॉलर्स हैं, ये मेन बॉलिंग करेंगे। और ये जो ऑलराउंडर सेक्शन है सेंटर वाला देखो, ये ऑलराउंडर सेक्शन है, यहाँ पे ये देखो मैं दिखा रहा हूँ, दोनों टीमों के आपको दिख जाएंगे। तो इन 22 खिलाड़ियों में से आपको अपने 11 अपनी टीम में चूज करने हैं। इसके अलावा भी कुछ सब्स्टिट्यूट खिलाड़ी होते हैं, वो यहाँ पे अनाउंस होते हैं जब लास्ट के 20 मिनट से 30 मिनट रहते हैं, तो वो सब्स्टिट्यूट खिलाड़ी अनाउंस हो जाते हैं जब मैच स्टार्ट होने में 20-30 मिनट रहते हैं। अब देखो, अब जैसे मैंने यहाँ पे प्लेयर चूज कर लिया वृद्धिमान साहा। अब मैं बैटिंग पे जाता हूँ। बैटिंग पे मैंने क्या बोला कि अगर यहाँ पे बैटिंग पे अच्छी चेन्नई को अगर ओपनिंग करती है, मतलब चेन्नई अगर फर्स्ट खेलती है, तो मैं आज जाना चाहूँगा रचित रविंद्रा के साथ, राइट। रचित रविंद्रा एक काफ़ी अच्छे यहाँ पे फॉर्म में है और आप सभी ने वर्ल्ड कप में उनकी परफॉर्मेंस तो देखी ही होगी। तो यहाँ से हमें प्लेयर सेलेक्ट करने होते हैं। ये बैट्समैन है टॉप ऑर्डर में, यहाँ पे देखोगे ये बैट्समैन है, ये टॉप ऑर्डर में बैट, बैट्समैन आपको दिख रहे हैं। तो मैं रचित रविंद्रा, डैनियल मिचेल, शिवम दुबे जो एक सब्स्टिट्यूट प्लेयर्स हैं, अगर ये चेंज होते हैं तो देख लेंगे। अब देखो, अब इधर से इनकी बैटिंग की तरफ आते हैं, जैसे मैंने Wriddhiman Saha as a wicket keeper लिया है, ठीक है, यहाँ पे बैटिंग के पर्पज से कोई भी नहीं यहाँ पे लिया मैंने। तो अब इसके बाद मैं ओमरजई यहाँ से ले रहा हूँ और शुभमन गिल ले रहा हूँ, ठीक है। अब इसके बाद देखो, जैसे मैंने यहाँ विजय शंकर ले लिया, राशिद खान ले लिया, इस तरीके से मैं अपने प्लेयर्स यहाँ पे चूज करूँ, जडेजा। अब इनके बॉलर्स मुझे लेने हैं, ठीक है, इनके बॉलर्स मुझे लेने हैं। तो लास्ट मैच में भी यहाँ पे देश पांडे के ऊपर कोई ध्यान नहीं दे दे रहा था, तो आज हम देश पांडे के ऊपर ध्यान देंगे। अब इसके बाद यहाँ पे मैं जाता हूँ मोहित शर्मा, मोहित शर्मा की जगह या फिर मैं यहाँ पे एक और मेरे पास ऑप्शन रहेगा साई किशोर। तो मैं दो प्लेयर्स यहाँ पे देखो, ये मेरी टीम यहाँ पे बन के रेडी हो चुकी है। अब मैंने टीम बना ली। अब मैंने टीम कैसे बनाई भाई, अब आपको कंफ्यूज नहीं होना है। मैंने टीम बनाई भाई यहाँ से, यहाँ से मैंने प्लेयर चूज करके टीम बनाई है। अगर आपको यहाँ से नहीं चूज करना तो आप यहाँ से बैक भी आ सकते हो, बैक आकर के यहाँ से भी चूज कर सकते हो आप, बैटिंग में जाके, ऑलराउंडर में जाके, बॉलिंग में जाके, ऐसे भी चूज कर सकते हो आप। सो राइट, यहाँ से मैंने टीम अपनी चूज कर ली है। अब ये देखो, अब जैसे टीम बन गई, अब ध्यान रखना, अब ये टीम बन गई, अब आपको सबसे पहले लास्ट जो मैच का जो लास्ट होगा दोस्तों, आप कैसे फर्स्ट रैंक पे आ सकते हैं, ध्यान रखना। फर्स्ट रैंक पे ध्यान रखने के लिए आपको लास्ट के 20 मिनट आपको देखना है कि भाई जब लाइनअप आता है dream 11 पे लाइनअप आ जाएगी कि कौन टॉस कर रहा है पहले, कौन टॉस में विन किया, कौन बैटिंग कर रहा है, कौन बॉलिंग कर रहा है, ये पॉइंट समझना बड़ा इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद देखोगे यहाँ पे सिलेक्शन परसेंटेज। अब देखो शुभमन गिल को कैप्टन और वाइस कैप्टन मैक्सिमम लोगों ने करा है, मैक्सिमम लोगों ने शुभमन गिल को कैप्टन और वाइस कैप्टन करा है। अगर ऐसे आप चलोगे ना, जो मैक्सिमम लोगों ने जिसको कैप्टन और वाइस कैप्टन करा है, कभी भी आप जीएल विन नहीं कर सकते, ध्यान रखना। फर्स्ट रैंक पे कभी भी नहीं आ सकते। क्यों नहीं आ सकते? क्योंकि भाई पहली बात तो आपका कंपटीशन बहुत बड़ा है। अब कंपटीशन बड़ा होने के कारण वहां पे 20% कैप्टन शुभमन गिल ऑलरेडी बना हुआ है। अगर चल भी गया, मान के चलो चल भी गया, तो हमें इतना ज़्यादा फायदा नहीं होगा, क्योंकि हमें यहाँ पे ऐसे प्लेयर्स को चूज करना होता है जो परफॉर्म तो करेंगे, डेफिनेटली परफॉर्म तो करने ही चाहिए। अगर मान के चलो भाई शुभमन गिल ने ही सबसे ज़्यादा रन मारे तो कैप्टनसी शुभमन गिल के पास ही रहेगी, ऐसा नहीं है। बट अगर मान के चलो गलती से फ्लॉप हो जाए तो मैक्सिमम लोगों का 20% लोगों का की कैप्टन है, मतलब 1 करोड़ में से 20 लाख लोगों का ये कैप्टन है, तो मान के चलो 20 लाख लोग तो पहले ही साइड हट जाएंगे, मतलब बचे 80 लाख, कंपटीशन में 80 लाख, और 13% लोगों का ये वाइस कैप्टन है, तो 20 और 13 हो गए 33, तो 33 यानी 33 लाख लोग तो भाई पहले ही साइड में हट जाएंगे। मान के चलो अगर गिल 10 15 20 30 रन मार के फ्लॉप हो जाता है, फ्लॉप तो नहीं कह सकते उसको, आउट, आउट कह सकते हैं, ठीक है, आउट हो गया, तो आप वहां पे एक आपके पास एक प्लस पॉइंट रहेगा। तो अगर आपका प्लेयर मान के चलो मैं यहाँ पे अब देखो भाई रचित रविंद्रा को भी मैक्सिमम लोगों ने कैप्टन बनाया, मैं नहीं बनाऊंगा भाई, मैं ऑलवेज ध्यान रखना, मैं ऐ-, ऐसे प्लेयर को कभी भी कैप्टनसी नहीं देता जो मैक्सिमम लोगों ने कैप्टन बनाए हुए हों। और देख लेना dream 11 में कभी भी वही प्लेयर आते, वही बंदे आते हैं dream 11 में जो रिस्क लेके खेलते हैं, याद रखना ये पॉइंट। अब वाइस कैप्टनसी में जरूर आज रचित रविंद्रा के साथ जाना चाहूंगा, तो मैंने डैनियल मिचन को कैप्टन और रचित रविंद्रा को यहाँ पे वाइस कैप्टन अभी के लिए मैंने चूज कर दिया है। अब कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने का मतलब क्या होता है भाई? कैप्टन और वाइस कैप्टन बनाने का मतलब ये हुआ कि कैप्टन जो मैंने यहाँ पे मेरी टीम लग गई है, देखो ये देखो, अब मैंने यहाँ पे ये मान के चलो कैप्टन और वाइस कैप्टन कर दिए और जस्ट आपको दिखाने के लिए। अब इसके मुझे टू एक्स पॉइंट मिलेंगे, मान के चलो ये 100 रन मारता है, 100 रन के जितने पॉइंट बनेंगे मान के चलो 100 पॉइंट बनते हैं, ठीक है, 100 पॉइंट बने तो 100 पॉइंट के भाई मुझे 200 पॉइंट मिलेंगे जो, जो मैंने कैप्टन बनाया, और, अ, वाइस कैप्टन के मुझे 150 पॉइंट मिलेंगे, ठीक है।
जितने मतलब ये मारेगा, जितने पॉइंट रन ये देगा या फिर पॉइंट देगा, तो उतना हमें यहाँ पे प्रॉफिट होगा। और पॉइंट सिस्टम आप यहाँ पे समझ सकते हैं कि भाई कितना पॉइंट किसका रहता है। एक रन का एक, एक, एक पॉइंट होता है, कैच के आठ पॉइंट होते हैं, बैटिंग बॉलिंग के मैंने आपको समझा दिया। सो इस तरीके से दोस्तों यहाँ पे टीम बनानी होती है। ये मैंने टीम बना दी और मेरी टीम यहाँ पे लग गई है। अब देखो अभी मेरे पास डिस्काउंट चला हुआ है यहाँ पे, आप देखो यहाँ पे मेरे पास डिस्काउंट चला हुआ है, तो मैं एक टीम और यहाँ पे फटाफट से बना लेता हूँ। एक टीम मैं बना लेता हूँ। अब लाइक मैंने यहाँ पे अमेजोनी को ले लिया इस बार यहाँ पे, और फिर डैनियल मिचेल तो मैंने आपको बताया ही हुआ है, गायकवाड़, शिवम दुबे, और यहाँ पे अभी के लिए अगर <clears throat> यहाँ पे गुजरात फर्स्ट बैटिंग करती है तो मैं डेविड मिलर की तरफ भी जा सकता हूँ। अब यहाँ पे मैं गिल को ड्रॉप कर, करने का बहुत बड़ा रिस्क यहाँ पे लूँगा इस टीम के अंदर। बाकी जो भी चेंजेस होंगे हम अपने टेलीग्राम चैनल पे देखो, लास्ट मैच में देखो रहमान ने अच्छी विकेट ली थी, नो डाउट अच्छा परफॉर्म किया था, बट आज के मैच में मैं इसको अपने टीम में नहीं रख रहा हूँ। क्यों नहीं रख रहा हूँ? क्योंकि भाई ये गारंटी नहीं है कि हमेशा ही परफॉर्म करेगा, ये चीज़ ध्यान रखना। अभी यहाँ पे मैं कुछ और चेंजेस डेफिनेटली करना प्रेफर करूँगा। एम एस धोनी अगर मैं एज ए विकेट कीपर ले रहा हूँ तो मुझे गिल को यहाँ पे बैटिंग ऑर्डर में ऐड ऑन करना ही पड़ेगा, राइट। गिल को मुझे यहाँ पे ऐड ऑन करना पड़ेगा। अगर यहाँ से मैं राइट अभी देखते हैं फाइनल डिसीजन जो भी होगा हम टेलीग्राम पे अपलोड कर देंगे। आप नहीं देखा है टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना फटाफट से जा करके। और यहाँ पे मैं ऐसे ही कैप्टनसी दे करके टीम जस्ट मुझे डिस्काउंट मिल रहा है, मैं उस डिस्काउंट का फ़ायदा यहाँ पे उठा लूँ। और आप भी डिस्काउंट का फ़ायदा उठाना चाहते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, जल्दी से जाके ज्वाइन कर लो dream 11, आप भी डिस्काउंट का फ़ायदा उठा सकते हैं। मेरी देखो दो टीम यहाँ पे लग चुकी हैं। इस तरीके से आप यहाँ पे काफ़ी टीम्स लगा सकते हैं। अगर आप भी इन विनर्स में आना चाहते हैं, जो विनर्स यहाँ पे आपको देखने को मिल रहे हैं, देखो दो करोड़ तीन करोड़। अब इनकी टीम देखें अगर जाके, मैं आपको टीम दिखाऊँ उनकी जा करके, राइट, इनकी टीम देखो भाई। अब ये मैक्सिमम टाइम देखो, हरप्रीत बराड़ वाइस कैप्टन, कोहली ने तो मैक्सिमम सबसे ज़्यादा पॉइंट दिए तो नो डाउट कैप्टनसी उसके पास ही रहेगी। बट इनकी प्लेयर्स में जैसे मैंने कल कहा था कि भाई सिराज, मोहम्मद सिराज के ऊपर फोकस रखना, जितेश के ऊपर फोकस रखना, अनुज रावत नहीं था हमारे लिस्ट में और इसने जो भी पॉइंट दिए मैक्सिमम कैच से ही पॉइंट दिए, ये चीज़ देखना। आप शशांक सिंह ये देखो यहाँ पे, और हरप्रीत बराड़, मोहम्मद सिराज और जितेश शर्मा, ये ट्रंप रहे यहाँ पे कल के, जिससे काफ़ी अच्छी विनिंग यहाँ पे हुई है। अब यहाँ पे देखो मेन पॉइंट है कि भाई कंपटीशन ज़्यादा है, इतने कंपटीशन में आके आपको फर्स्ट पे आना है। अगर आप फर्स्ट पे आते हो तो ही आपको यहाँ पे फायदा होगा। सो I hope आपको समझ आ गया होगा दोस्तों dream 11 पे टीम कैसे बनाएं और कैसे यहाँ से आप पैसे कमा सकते हैं अगर आप फर्स्ट रैंक पे, सेकंड रैंक पे आते हैं। और अगर आप जानना चाहते हो इन पैसों को कैसे अपने बैंक में लेना, तो नेक्स्ट वीडियो को वेट कर लेना, नेक्स्ट वीडियो में आपको दिखा देंगे। मिलेगा आपको दोस्तों नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।